Hello everyone, welcome to electrical department. आप लोगों को पता होगा कि bteup ने सम सेमेस्टर का शैक्षणिक कैलेंडर जारी कर दिया है, जिसके अनुसार आपका सम सेमेस्टर स्टार्ट हो गया है और इसकी क्लासेस जो होंगी ऑनलाइन चलेंगी। मतलब कि इस समय कोविड का समय है तो ऑफलाइन क्लासेस नहीं चलेंगी। ये क्लासेस जो है आपकी 22 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगी और इसका एग्ज़ाम जो है मई में होगा। तो polytechnic 4th semester का new syllabus क्या है इसको देखेंगे इस वीडियो में। कितने सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा, कितना सब्जेक्ट होगा और सभी बुक की pdf आप कैसे प्राप्त कर पाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पर, इन सब के बारे में बताएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। यहाँ पर आप Electrical ब्रांच के 4th semester का सब्जेक्ट्स देख सकते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने होंगे इस सेमेस्टर में। देखिए तो इसमें पहला सब्जेक्ट है आपका कम्युनिकेशन स्किल सेकंड, और दूसरा सब्जेक्ट है इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंट्रोल, तीसरा सब्जेक्ट है electrical design drawing and estimating first, और चौथा सब्जेक्ट है आपका पावर प्लांट इंजीनियरिंग, और पांचवा सब्जेक्ट है transmission and distribution of electrical power, और छठवां सब्जेक्ट है एनर्जी कंजर्वेशन, और सातवां है यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज, और इसमें एक लास्ट होता है जो आपका इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग होता है। तो आपको बता दें सबसे ज़्यादा सब्जेक्ट इसी सेमेस्टर में पढ़ने होते हैं, इसके बाद पाँचवें सेमेस्टर में कम हो जाएगा और छठवें सेमेस्टर में और कम हो जाएगा। तो कुल मिला के इसमें आपको छः सब्जेक्ट पढ़ने होंगे, छः सब्जेक्ट का आपका एग्ज़ाम होगा। अब इन छः जितने भी सब्जेक्ट हैं इसका डिटेल में Syllabus देखते हैं और कौन सब्जेक्ट कितने मार्क्स का हो-, मार्क्स का होगा, किसका प्रैक्टिकल होगा, ये देखते हैं। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं डिटेल में सभी सब्जेक्ट का इंटरनल मार्क और एक्सटर्नल मार्क दिया गया है। तो सबसे पहले देखिए आपका है कम्युनिकेशन स्किल। तो कम्युनिकेशन स्किल जो है आपका, इसमें आपको सेशनल तौर, सेशनल के तौर पर आपको 30 नंबर मिलेंगे और आपका एग्जाम होगा 50 नंबर का। तो कुल टोटल जिसमें नंबर मिल जाते हैं आपको 100 नंबर मिल जाते हैं। और प्रैक्टिकल भी कम्युनिकेशन स्किल का होगा, 20 नंबर का प्रैक्टिकल होगा। अब इसमें देखिए जो दूसरा सब्जेक्ट है आपका इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक एंड कंट्रोल, इसमें देखिए आपको 20 नंबर का थियरी होगा और 20 नंबर का ही प्रैक्टिकल भी इसमें होगा, जो आपका सेशनल कहलाता है। तो 40 नंबर आपको इसमें सेशनल से मिलेंगे और 50 नंबर का आपका एग्जाम होगा और 40 नंबर का प्रैक्टिकल होगा। तो कुल मिलाकर industry electronics and control subject जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे आपको 130 नंबर टोटल मिलते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल मिलाकर। देखिए इंटरनल का मतलब है जो आपके कॉलेज से दिया जाता है और एक्सटर्नल का मतलब है जो आप एग्जाम देते हैं, मतलब प्रैक्टिकल और मेन एग्जाम जो देते हैं। यहाँ पर देखिए तीसरा सब्जेक्ट है electrical design drawing and estimating. तो इंटरनल की बात करें यानी कि सेशनल की बात करें तो आपको इसमें 40 नंबर सेशनल मिलेगा, इसमें 20 नंबर की थ्योरी होगी, 20 नंबर का प्रैक्टिकल होगा। और अगर एक्सटर्नल की बात करें तो इसमें 50 नंबर का आपको मेन एग्जाम देना होगा और 40 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा। तो टोटल इसमें 90 और ये 50 और ये 40 मिलाकर कुल आपको 130 नंबर इस सब्जेक्ट से मिलेंगे। अब इसमें अगला सब्जेक्ट देखते हैं। अगला सब्जेक्ट है आपका पावर प्लांट इंजीनियरिंग। तो पावर प्लांट इंजीनियरिंग की बात करें तो इसका केवल थियरी होगा, इसमें प्रैक्टिकल नहीं होगा, मतलब कि आपको सेशनल के तौर पर केवल 20 नंबर मिलेंगे। और एक्सटर्नल एग्जाम में मतलब कि जो आपका मेन एग्जाम होगा उसमें 50 नंबर मिलेगा आपको। तो 50 और 20 दोनों मिला के 70 नंबर आपको टोटल इसमें मिलेंगे।
अब देखिए इसमें जो आपका अगला सब्जेक्ट है वो है transmission and distribution of electrical power TD. अगर आप यूपीपीसीएल की तैयारी या एसएससी जेई की आगे तैयारी करना चाहते हैं तो ये सब्जेक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, टीडी मतलब कि transmission and distribution of electrical power. तो इसमें बात करें तो आपका इसमें जो जिसमें है सेशनल मिलेगा आपको, वो 20 नंबर का सेशनल मिलेगा। सेशनल में प्रैक्टिकल नहीं होगा, केवल थ्योरी होगा। और अगर एक्सटर्नल की बात करें तो मेन एग्जाम आपका 50 नंबर का मेन एग्जाम होगा, उसमें आपको 50 नंबर दिए जाएंगे। तो कुल मिलाकर इस सब्जेक्ट से आपको 70 नंबर मिलेंगे। अब देखिए इसमें जो तीसरा सब्जेक्ट दिया गया है, तीसरा सब्जेक्ट है आपका एनर्जी कंजर्वेशन। तो एनर्जी कंजर्वेशन जो है इसमें देखिए 20 नंबर का थ्योरी है, 10 नंबर का प्रैक्टिकल। तो टोटल सेशनल मार्क जो है आपका 30 नंबर का है और 50 नंबर का आपका एग्जाम होगा, तो आपको इससे कुल 100 नंबर मिल जाएंगे। अब देखिए इसमें अगला है ह्यूम, तो इसमें जो आपका सब्जेक्ट है यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़, इसमें देखिए इंटरनल सेशनल के तौर पर इसमें 20 नंबर दिए जाते हैं, मतलब केवल प्रैक्टिकल होता है। और एक्सटर्नल के तौर पर आपको इसमें भी एक्सटर्नल में भी प्रैक्टिकल ही होता है, इसका एग्जाम नहीं होगा। तो इसमें 30 और ये 20 दोनों मिला के आपको 50 नंबर का ही आपका ये सब्जेक्ट होगा यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़। इसका एग्जाम नहीं देना होगा। अब एक बार शॉर्ट में देख लेते हैं किसका एग्जाम देना है किसका नहीं देना है। तो कम्युनिकेशन स्किल का एग्ज़ाम देना है आपको और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी इसका होगा। इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंट्रोल, इसका भी एग्ज़ाम देना होगा और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम दोनों होगा। और तीसरा आपका electrical design drawing and estimating, इसका भी आपको एग्ज़ाम देना होगा और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम दोनों देना होगा। और चौथा आपका power plant engineering, power plant engineering में जो है आपका इसमें देखो आपको केवल एग्ज़ाम देना होगा, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम इसमें नहीं होगा पावर प्लांट इंजीनियरिंग में। Transmission and distribution of electrical power, इसका क्या होगा, इसमें आपको एग्ज़ाम देना होगा लेकिन प्रैक्टिकल एग्ज़ाम इसमें नहीं होगा। एनर्जी कंजर्वेशन जो है इसमें आपको एग्ज़ाम देना होगा और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी देना होगा। तो कुल मिलाकर इससे जो आपके पाँच, जो अगर हम यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ को छोड़ दें तो छः सब्जेक्ट को आपको एग्ज़ाम देने होंगे, जिसमें से पाँच सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी देना होगा। तो टोटल कुल आपका ये फ़ोर्थ सेमेस्टर जो है इसमें से आपको 680 नंबर के टोटल आपको मिलते हैं आपका 680 नंबर। अब एक बार हम थोड़ा शॉर्ट में सिलेबस देख लेते हैं कि किस सब्जेक्ट में पढ़ना क्या है आपको। तो कम्युनिकेशन स्किल के बारे में आपको पता ही होगा, आपने एक फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर में जरूर पढ़ा होगा कम्युनिकेशन स्किल। तो कम्युनिकेशन स्किल जो है इंग्लिश से रिलेटेड सब्जेक्ट है, इसमें ग्रामर वगैरह होता है। जैसे देखिए इसमें आपको फंक्शनल ग्रामर पढ़ना है, रीडिंग, राइटिंग स्किल। इसके बाद देखिए कुछ इसमें देखिए रिपोर्ट कैसे लिखा जाता है, मेमोज, करिकुलर, ऑफिस ऑर्डर, तो ये सब चीज़ें आपको पढ़ना। बहुत छोटा सिलेबस है, बहुत ही सरल सब्जेक्ट है कम्युनिकेशन स्किल सेकंड। तो आपको इसमें बेसिकली ये सब चीज़ें पढ़ना होगा। अब जो आपका अगला सब्जेक्ट है वो है इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक एंड कंट्रोल। तो इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स और कंट्रोल में देखिए इसमें क्या पढ़ता है, ये एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित सब्जेक्ट है। इसमें जैसे देखिए सबसे पहले आपको एस के बारे में पढ़ना होगा, पावर डायोड हो गया, ट्राइक हो गया, डायक, ट्राइक, इन सब के बारे में पढ़ना है, और series and parallel operation of thyristor. तो ये बहुत लंबा लंबा चैप्टर है, बहुत ज़्यादा टॉपिक है इसमें, सबसे अठारह पीरियड का है। तो सब तो मतलब कि पहले वाले चैप्टर जो है आपका इसमें एस सी आर के बारे में आपको पढ़ना होगा। और दूसरा देखिए, दूसरा चैप्टर है, दूसरा चैप्टर है आपका कंट्रोल रेक्टिफायर, इसके बारे में पढ़ना है, ये बारह पीरियड के चैप्टर है। और तीसरे चैप्टर में इन्वर्टर, चॉपर्स और dual converter and cyclo converter, इसको पढ़ना है। ये बहुत छोटा Syllabus है लेकिन चौबीस पीरियड का, यहाँ पर आप देख सकते हैं चौबीस पीरियड। तो अगर आपको वो फ़ोर्थ सेमेस्टर में अगर कोई सब्जेक्ट सबसे कठिन है समझना, अगर आपने पिछले सेमेस्टर में एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक अच्छे से नहीं पढ़ा होगा तो ये चैप्टर बहुत ही कठिन है आपको समझने के लिए, बहुत ही कम समझ में आता है, क्योंकि काफ़ी बच्चे होते हैं जो एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स अच्छे से नहीं पढ़ते हैं, तो आगे चलकर उनको ये सब्जेक्ट समझ में नहीं आता है। देखिए अगला सब्जेक्ट है इसमें, अगला चैप्टर जो आपका देखिए थ्री पॉइंट फोर के साइक्लो कन्वर्टर, तो ये बहुत लंबा चौड़ा चैप्टर है। पांचवा चैप्टर देख सकते हैं आप, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाईज, जो आप यूपीएस सुने होंगे, जैसे कि लैपटॉप वगैरह टैबलेट वगैरह चलाते हैं, लैपटॉप जब चलाते हैं तो बिजली चली जाती है तो यूपीएस का प्रयोग करते हैं, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाईज, तो इसके बारे में ही आपको पढ़ना होगा। देखिए अगला सब्जेक्ट है आपका, अगला सब्जेक्ट जो है आपका वो है electrical design and drawing estimating. आपने एक बार फर्स्ट सेमेस्टर में इंजीनियर ड्राइंग पढ़ा होगा, जिसमें आप, आप जिस, जिसमें जो है आपने काफ़ी चीज़ें सीखा होगा कि कैसे मतलब कि अक्षरण किया जाता है, ये सब चीज़ें सीखा होगा। लेकिन ये वाला ड्राइंग जो है आपका इससे अलग है, ये आपका बिल्कुल Electrical में प्रयोग होने वाला है। वहाँ पर आपने बेसिक पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पर थोड़ा एडवांस लेवल का पढ़ेंगे। तो इसमें जैसे कि आप Electrical ब्रांच से हैं तो Electrical ब्रांच में कहाँ कैसे वायरिंग की जाती है, इस पर कितने प्रकार के वायरिंग होते हैं, इन सब चीज़ों को पढ़ना होगा। तो वायरिंग के सबसे पहले देखिए इसमें जो फ़ोर्थ सेमेस्टर है इसमें आपको सिंबल एंड साइन कन्वेंशन ये समझना होगा। फिर वायरिंग डायग्राम कैसा होता है, panel distribution board, orthographic projection of simple electric parts हो गया, और एस्टिमेटिंग और कॉस्टिंग कैसे होता है, और वायरिंग कितने प्रकार का होता है। तो ये सब चीज़ें आपको ड्राइंग के बारे में इस सब्जेक्ट में पढ़ना होगा। अब देखिए जो आपका अगला सब्जेक्ट है वो है पावर प्लांट इंजीनियरिंग। तो मतलब बिजली का उत्पादन पावर प्लांट से ही होता है। तो पावर प्लांट इंजीनियरिंग देखिए सबसे पहले इसमें आपको पढ़ना होगा पावर जनरेशन क्या होता है, इसके बाद पढ़ना होगा थर्मल स्टेशन क्या होता है। तो यहाँ पर डिटेल Syllabus दिया गया है, इसको हम टेलीग्राम पर भेज देंगे, आप लोग पढ़ लीजिए। यहाँ पर केवल थोड़ा थोड़ा बता दे रहे हैं कि किस सब्जेक्ट में बेसिकली पढ़ना क्या है आपको। इसमें हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट हो गया, nuclear power plant, diesel power plant. तो जो आपका पावर प्लांट करके सब्जेक्ट है पावर प्लांट इंजीनियरिंग, इसमें जितने भी प्रकार के पावर प्लांट होते हैं इसमें आपको पढ़ना है। तो सभी प्रकार के पावर प्लांट को यहाँ पर देखिए दिया है, जितने भी पावर प्लांट है, गैस टरबाइन प्लांट, तो सभी प्लांट के बारे में इसमें पढ़ना है इस चैप्टर इस सब्जेक्ट में आपको। इसके बाद देखिए अगला सब्जेक्ट है आपका transmission and distribution of electrical power. आप कह सकते हैं Electrical Engineering जो ब्रांच है इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपका transmission and distribution of electrical power. कहने का मतलब आपके Electrical पावर को ट्रांसमिट और डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे, ये सब आपको इसमें पढ़ना होगा। तो इसमें सबसे पहले पढ़ना है ट्रांसमिशन सिस्टम, मतलब ट्रांसमिट क्या होता है, ट्रांसमिशन सिस्टम क्या होता है, और ट्रांसमिशन सिस्टम का लेआउट किस प्रकार से होता है।
एस टी लाइन क्या होता है, एल टी लाइन क्या होता है, ये सब चीज़ें आपको डिटेल में यहाँ पर देखने को मिलेगा और बहुत ही अच्छे से आपको यहाँ पर सब कुछ पढ़ने को मिलेगा। तो इसमें देखिए अगला चैप्टर, इसमें दो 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 तीन चैप्टर हैं ही केवल। एक ट्रांसमिशन सिस्टम हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, दूसरा है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। ट्रांसमिट करेंगे, इसके बाद डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कैसे करेंगे पढ़ना है। फिर इसके बाद सब स्टेशन, फिर पावर फैक्टर, फिर रेवेन्यू एंड एनर्जी लॉसेस। तो इस चैप्टर में यही, इस सब्जेक्ट में आपको यही पढ़ना है। अब देखिए इसमें अगला है आपका एनर्जी कंजर्वेशन। एनर्जी कंजर्वेशन देखिए बेसिकली इसमें क्या पढ़ना है, इसमें बेसिक ऑफ एनर्जी, एनर्जी के बारे में बेसिक चीज़ जो होती है उसको पढ़ना है, जैसे आपका प्राइमरी एनर्जी, सेकेंडरी एनर्जी, ये सब चीज़ें। और फिर दूसरा है आपका energy conservation and E C act two two thousand one, इसके बारे में जानना है टू थाउजेंड वन क्या होता है, इस, उसमें क्या क्या लिखा गया है, सब चीज़ें पढ़ना है। और electrical supply system and motors के बारे में पढ़ना है, energy efficiency in electrical utilities ये पढ़ना है। तो ये चैप्टर, ये सब्जेक्ट भी काफ़ी अच्छा है, अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। ज़्यादा चैप्टर हैं, दस चैप्टर हैं टोटल। तो अब देखिए इसमें जो आपका अगला है यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़, इसमें क्या पढ़ना होगा इसको मैं आपको बता देते हैं, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट के मन में कन्फ्यूजन होता है कि यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ का एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा। तो आपको बता दें इसका एग्ज़ाम नहीं होगा, इसमें आपको केवल प्रैक्टिकल देना होगा कॉलेज से एक, और एक मतलब मेन प्रैक्टिकल होगा, एक कॉलेज से सेशनल के तौर पर मिलेगा। तो इसमें देखिए इसमें पढ़ना क्या होता है, इसमें देखिए डिटेल में दिया गया है। पहले देखिए इसमें देखिए इसमें यूनिट वन में देखिए दिया गया है course introduction, need basic guidelines, content and process for value education. आपको शॉर्ट में बता दें कि इस सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, इसमें पढ़ना क्या होता है। इसे देखिए स्टूडेंट की वैल्यू, इस स्किल को डेवलप करना और मतलब कि यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ नाम है इसको, मतलब स्टूडेंट के हम स्किल को कैसे डेवलप कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आपके टीचर यहाँ पर इसमें आपको बताएंगे। यहाँ पर यूनिट करके Syllabus दिया गया है। इसमें क्या है कि हम लोग प्रमोट हो गए थे तो इसको हमको अच्छे से पढ़ाया नहीं गया था, इसको हम एक बार देख लेंगे, फिर आपको बता देंगे कि इसमें बेसिकली आपको पढ़ना क्या होता है। अब देखिए इसमें लास्ट है आपका जो है आपका ये देखिए यहाँ पर इसमें जो है आपका इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग होता है, जो आपको दो महीने का ट्रेनिंग किया जाता है, उसके बाद आपको सर्टिफिकेट मिलता है। तो वहाँ पर आप कॉलेज से मतलब कि एक फॉर्म मिलता है, उसको भरने के बाद किसी भी सब स्टेशन पर आकर आप ट्रेनिंग करेंगे तो उसी को बोलते हैं इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग बोलते हैं। तो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करने के बाद वहाँ से आपको सर्टिफिकेट मिलता है। आपको मैक्सिमम जो होता है जो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग जो होता है ये चार वीक का होना चाहिए, चार वीक के अंदर मतलब कि चार सप्ताह के अंदर हो जाना चाहिए, तो ये कराया जाता है। तो इसके बारे में आपको कॉलेज से पूरी जानकारी मिल जाएगी, नहीं तो इसके लिए हम अलग से वीडियो बना देंगे। तो ये था आपका Fourth semester का सब्जेक्ट और सब्जेक्ट में क्या क्या पढ़ना है। बाकी आप देखिए इस समय कोविड चल रहा है तो नया बुक मिलना बहुत मुश्किल है। आपको बता दें आपका Syllabus जो है वो चेंज नहीं हुआ है, तो आप लोग पुराने बुक से भी पढ़ सकते हैं, केवल एक बार Syllabus मैच करा लीजिएगा। बाकी इस सब्जेक्ट की जितनी भी बुक के pdf है मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूंगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है। बाकी इसमें जो भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होंगे, जैसे कठिन सब्जेक्ट होंगे या सरल, कुछ सब्जेक्ट को इसमें चुन के हम अपने यूट्यूब चैनल पर पढ़ाएंगे, तो आप इस चैनल से जुड़े रहें लाइव क्लासेस के लिए।